हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं।
चांद सेरी लिखते हैं, मैं गीता बाइबिल कुरान रखता हूँ, सभी धर्मों का मैं सम्मान रखता हूँ, और ये मेरे पुरखों की जागीर है लोगों, मैं अपने दिल में हिंदुस्तान रखता हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से संपूर्ण हिंदी साहित्य को प्रश्नोत्तर रूप में जो हम चला रहे हैं उसकी सीरीज संख्या सात के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो को आपको लाइक कर देना और सभी मित्रों को शेयर कर देना। चलिए शुरुआत करते हैं। चंदवरदाय कृत पृथ्वीराज रासो को पूर्ण किसने किया था? तो इसको पूर्ण किया था चंदवरदाय के पुत्र जलहण ने। अगला है इसी से संबंधित, पृथ्वीराज रासो के सर्ग या अध्याय को क्या कहा गया है? समय कहा गया है। और पृथ्वीराज रासो के अंदर 69 समय, सर्ग या अध्याय हैं। अगला प्रश्न, पृथ्वीराज रासो को सर्वप्रथम अप्रमाणिक किसने घोषित किया? तो सर्वप्रथम अप्रमाणिक घोषित करने वाले थे डॉक्टर वुलर। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो में किन दो रसों की प्रमुखता है? अगर प्रमुखता की बात करें दो रसों की, तो इसके अंदर श्रृंगार और वीर, इन दोनों रसों की प्रमुखता देखने को मिलती है हमें। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो को राजनीति की महाकाव्यात्मक त्रासदी किसने कहा है? डॉक्टर बच्चन सिंह ने ये कहा है कि पृथ्वीराज रासो जो है राजनीति की महाकाव्यात्मक त्रासदी है। अगला प्रश्न है, उक्ति धर्म विशालस्य राजनीति नवरसम खटभाषा पुराणम च कुरानम कथितम मया, ये पंक्तियाँ किसकी है? तो यह है चंदवरदाय की है पंक्तियाँ। संस्कृत में पृथ्वीराज विजय नामक काव्य किसने लिखा था? तो पृथ्वीराज की राजसभा के कश्मीरी कवि थे जयानक, उन्होंने लिखा था पृथ्वीराज विजय। अगला है, सोरठियो दूहो भलो भली मरवणरी बात, जोवन छाई धन भली तारों छाई रात, ये पंक्तियाँ किस ग्रंथ के संदर्भ में प्रसिद्ध है? तो ये पंक्तियाँ जो है ढोला मारूरा दूहा ग्रंथ के संदर्भ में प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, गद्य पद्य मिश्रित चंपू काव्य की प्राचीनतम कृति है। तो गद्य पद्य मिश्रित चंपू काव्य की प्राचीनतम कृति राहुलवेल है। और इसके बारे में एक बात और है कि ये एक शिला पर अंकित कृति है।
अगला प्रश्न, हिंदी में नखशिख वर्णन की श्रृंगार परंपरा की शुरुआत किस कृति से मानी जाती है? राहुल वेल से ही मानी जाती है। अगला है, स्थूलीभद्र रास के रचनाकार हैं जिन धर्म सूरी। आगे बढ़ते हैं, चंदन बाला रास के रचयिता हैं आसगो कवि, इसके रचयिता हैं। आगे हम बात करें कि हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक रास ग्रंथ, ध्यान रखिएगा हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक रास ग्रंथ कौन सा है? तो यह है पंच पांडव चरित्रास। प्रथम जैन कवि किसे स्वीकार किया गया? देवसेन को, प्रथम जैन कवि। देवसेन कृत श्रावकाचार का विषय क्या है? तो इसके अंदर 250 दोहों में श्रावक धर्म का वर्णन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, जैन तीर्थंकरों के जीवन चरित्र की कथाएं किस नाम से पद्यबद्ध की गई थी? रास नाम से। अगला है कि जैन साहित्य किस तरह की शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो जैन साहित्य वो फागु और चरित काव्य शैली के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न, जैन कवि में घटनाओं के स्थान पर किसको प्रधानता दी गई? जैन कवियों ने घटनाओं के स्थान पर किसको प्रधानता दी? उपदेशात्मकता को। अगला है, जैन साहित्य की रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ कौन सा है? तो जैन साहित्य की रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ वो है भरतेश्वर बाहुबली रास। कौन सा है? भरतेश्वर बाहुबली रास। और हम बात करेंगे इसके रचनाकार कौन है भरतेश्वर बाहुबली रास के, तो इसके रचनाकार हैं शालिभद्र सूरी। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। वीडियो को लाइक कर देना आपको नहीं किया है तो, और सभी मित्रों को शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इससे जुड़कर इसका लाभ ले सकें।